आज हम लोग गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड और सार्वगुणनखंड के बारे में देखेंगे। गुणनखंड क्या होता है सो देख रहे हैं। गुणनखंड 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 किसको कहेंगे? जैसे चौबीस रहेगा, चौबीस किस किस संख्या से कट रहा है उसको हमको लिखना है। जैसे चौबीस एक से कट जाएगा, दो से कट जाएगा, तीन से कट जाएगा, चार से कट जाएगा, छः से कट जाएगा, आठ से कट जाएगा, बारह से कट जाएगा और चौबीस खुद अपने से कट जाएगा। तो ये हो गया गुणनखंड हो गया। फिर देखेंगे बत्तीस देखेंगे, बत्तीस एक से कट जाएगा, दो से कट जाएगा, चार से कट जाएगा, आठ से कट जाएगा, सोलह से कट जाएगा और बत्तीस से कटेगा। ये हो गया गुणनखंड के अंतर्गत आ गया। अड़तालीस को देखेंगे, अड़तालीस एक से कटेगा, दो से कट जाएगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा, आठ से कटेगा, बारह से कटेगा, सोलह से कटेगा, चौबीस से कटेगा और अड़तालीस से कटेगा। तो इसको हम गुणनखंड बोलेंगे। इसके बाद अभाज्य गुणनखंड किसको कहेंगे? अभाज्य गुणनखंड, गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड इसको निकालने के लिए हमको देखना होगा, मतलब छोटा छोटा में तोड़ देना है और सब जितना टूटेगा सब अभाज्य रहेगा। जैसे यहाँ चौबीस का गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड निकालना है। चौबीस का अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए हमको करना होगा, इसको दो पहले छोटा से छोटा संख्या से भाग करना होगा। तो दो से करेंगे तो चौबीस हो जाएगा, बारह हो जाएगा। दो से इसको भाग करेंगे तो बारह हो जाएगा, फिर दो से करेंगे तो छः हो जाएगा, दो से करेंगे तो तीन हो जाएगा। भाग करते जाएंगे, दो से भाग, चौबीस को दो से भाग करे किए है तो बारह हुआ है, बारह को दो से भाग किए तो छः हुआ, छः को दो से भाग किए तो तीन हुआ। तो इसका अभाज्य गुणनखंड कितना हो जाएगा? गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड हो जाएगा, ये हो जाएगा दो गुने दो गुने दो गुने तीन, दो गुने दो गुने दो गुने तीन, ये अभाज्य गुणनखंड हो गया, ये अभाज्य गुणनखंड हो गया। फिर देखते हैं, जैसे हमको बत्तीस का अभाज्य गुणनखंड निकालना है, बत्तीस का अभाज्य गुण, बत्तीस का अभाज्य गुणनखंड निकाले, बत्तीस का अभाज्य गुणनखंड निकाले तो ऐसा ही करेंगे, बत्तीस को दो से भाग करेंगे आ जाएगा सोलह, सोलह के दो से भाग करेंगे आठ, आठ के दो से भाग करेंगे चार, चार के दो से भाग करेंगे दो, तो इसका अभाज्य गुणनखंड कितना हो जाएगा? दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो, ये अभाज्य गुणनखंड इसका हो गया। अभाज्य गुण दो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, अभाज्य गुणनखंड हो गया, बत्तीस का अभाज्य गुणनखंड हो गया। इस तरह से हम अड़तालीस का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। अड़तालीस, अड़तालीस का अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड अड़तालीस का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, फिर अड़तालीस से अड़तालीस में भाग करेंगे दो से, दो से अगर न लगता तो तीन से करेंगे, लेकिन यहाँ दो से लग रहा है तो अड़तालीस में हम दो से भाग करेंगे तो चौबीस हो जाएगा, चौबीस में दो से भाग करेंगे बारह हो जाएगा, बारह में दो से भाग करेंगे तो छः हो जाएगा, छः में दो से भाग करेंगे तीन आएगा। इसका अभाज्य गुणनखंड कितना हो जाएगा तो दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन अभाज्य। तो ऐसा ही अभाज्य गुणनखंड, गुणनखंड सीधे निकाला जाता है उसमें कि कौन किस किस संख्या से कट रहा है वो गुणनखंड हो गया। लेकिन अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए हमको जो अभाज्य, केवल अभाज्य अंक को ही लिखना, अभाज्य संख्या अभाज्य अंक को ही, मतलब इसमें किसी से भाग न लगेगा, दो में किसी से भाग न लगेगा, तो ये टोटल के टोटल अभाज्य हो गया, तो अभाज्य गुणनखंड हो गया। इसके बाद है, इसके बाद है सार्वगुणनखंड। सार्वगुणनखंड, सार्वगुणनखंड, सार्वगुणनखंड निकालने के लिए हमको देखना है, जैसे दो संख्या लेते हैं सार्वगुणनखंड निकालने के लिए दो तीन चार भी संख्या ले सकते हैं, तो मतलब हम दो से शुरू करते हैं, रहेगा आठ तथा बारह का सार्वगुणनखंड निकालें, सार्वगुणनखंड निकालें, सार्वगुणनखंड निकालें, आठ तथा बारह का, आठ तथा बारह का सार्वगुणनखंड निकालें। तो हम करेंगे क्या, जैसे आठ, आठ किस किस से कटेगा, तो आठ एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा, आठ से कट जाएगा, ये हो गया। इसके बारह किस किस से कटेगा, तो एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा और बारह से कटेगा, बारह। तो इसमें सार्वगुणनखंड कौन हो जाएगा, सार्वगुणनखंड जो दोनों में हो वो सब सार्वगुणनखंड हो जाएगा, जो दोनों में मिले वो सार्वगुणनखंड। तो सार्वगुणनखंड बराबर गुणनखंड, सार्वगुणनखंड बराबर क्या हो जाएगा, एक इसमें भी एक इसमें है तो इस एक हो जाएगा, दो इसमें भी है, दो इसमें भी है तो दो हो जाएगा, चार इसमें भी है, चार इसमें भी है तो चार हो जाएगा। तो आठ और बारह का सार्वगुणनखंड एक दो और चार हो गया, यही हो गया सार्वगुणनखंड। फिर निकालते हैं, फिर निकालते हैं हम बत्तीस और अड़तालीस का सार्वगुणनखंड, बत्तीस तथा अड़तालीस का सार्वगुणनखंड, खंड बत्तीस तथा अड़तालीस का सार्वगुणनखंड। तो हम सही करेंगे, बत्तीस को देखेंगे कौन कौन से कट रहा है, तो बत्तीस कटेगा, एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा, एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा, आठ से कटेगा, सोलह से कटेगा और बत्तीस से कटेगा। अड़तालीस को लिखेंगे, अड़तालीस कौन कौन से कटेगा? एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा, आठ से कटेगा, बारह से कटेगा, सोलह से कटेगा, चौबीस से कटेगा और चौबीस के बाद अड़तालीस से कटेगा। तो सार्व गुणनखंड कैसे निकालेंगे? सार्व गुणनखंड, सार्व गुणनखंड कैसे निकालेंगे? जो दोनों में हो, जो दोनों में, तो एक यहाँ भी एक यहाँ भी है, दोनों में एक है तो एक हो जाएगा। फिर दो भी दोनों में है तो दो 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 हो जाएगा। इसके बाद चार भी दोनों में है, यहाँ भी है चार, यहाँ भी है चार, तो चार भी हो जाएगा। इसके बाद सोलह भी दोनों में है, आठ भी दोनों में है, आठ यहाँ भी, आठ यहाँ भी है, तो आठ हो जाएगा। सोलह भी दोनों में है, सोलह तो सोलह हो जाएगा। इसके बाद कोई नहीं है, इसके बाद दोनों में कोई नहीं है, तो बत्तीस तथा अड़तालीस का सार्व गुणनखंड हो जाएगा। कितना हो जाएगा? एक, दो, चार, आठ और सोलह हो गया। सार्व गुणनखंड इसे कहते हैं। गुणनखंड हुआ, अभाज्य गुणनखंड हुआ और सार्व गुणनखंड हो गया। तो गुणनखंड में सीधे कौन कौन से कट रहा है उसको लिखना है। अभाज्य गुणनखंड में उसको भाग करके और उसको गुना करके लिख देना है। और सार्व गुणनखंड फिर कौन कौन से कट रहा है दोनों को लिख करके जो दोनों मिले उसको हम सार्व गुणनखंड कहते हैं। इसके बाद हम देखते हैं, इसके बाद देखते हैं गुणज। गुणज किसको कहेंगे? गुणज, गुणज तो गुणज लिखने के लिए हमको उसका आगे उसी का टर्म बढ़ा देना है। जैसे छः का प्रथम पाँच गुणज लिखे, गुणज लिखे, छः का प्रथम पाँच गुणज लिखे, तो क्या लिखेंगे? छः का, छः का हम पहाड़ा लिख देंगे, खात लिख देंगे। छः एक एकम छः दूना बारह, छः त्रि अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस। पाँच कह रहा है तो पाँच बार तक जाएंगे। छः गुणज छः का छः दूना बारह, छः त्रि अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस। पाँच कह रहा था पाँच बार, सात बार कहता तो सात बार हम छः को पहाड़ा को लिख देते हैं। आठ बार कहता तो आठ बार लिख देते हैं। जैसे कि रहेगा सात का प्रथम नौ गुणज लिखे, सात का प्रथम नौ गुणज लिखे, तो क्या करेंगे? सात का नौ बार खात लिख देंगे, पहाड़ा लिख देंगे। सात, सात दूना चौदह, सात तिरी इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पच्चे पैंतीस, सात छक बयालीस, सात सत्ते उनचास, सात अठे छप्पन, सात नौ तिरसठ। यही हो गया गुणज हो गया। गुणज, गुणज इसी को ऐसे ही निकाला जाता है। जितना गुणज का है उतना बार पहाड़ा लिख देना है। सात का सात बार कहेगा तो सात बार लिख देंगे। सात दस का पाँच, दस का प्रथम छः, दस का प्रथम छः गुणज लिखे लिखे। तो गुणज दस का छः बार तक पहाड़ा लिख देंगे। दस का दस दस दूना बीस, दस तैंतीस, दस चौका चालीस, दस पचे पचास और दस छक साठ। यही गुणज। गुणज एकदम आसान है। गुणज को हम मतलब उसका पहाड़ा जितना बार कहे उतना बार पहाड़ा लिख देंगे, गुणज निकल गया। इसके बाद गुणज के बाद अब सार्वगुणज निकालना होता है। सार्वगुणज सार्वगुणज सार्वगुणज। तो सार्वगुणज निकालने के लिए क्या करेंगे, दो दिया रहेगा, जैसे पाँच तथा सात का सार्वगुणज सार्वगुणज लिखे, निकाले लिखे, पाँच तथा सात का सार्वगुणज लिखे। तो हम अपना मन से पाँच को हम दस बार तक लिख लेंगे। पाँच का पाँच, पाँच दस, पाँच पंद्रह, पाँचों का बीस, पचास पच्चीस, पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच अठे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच नौ पचास। फिर सात का लिखेंगे, पचास है तो पचास तक चाहे पचास से थोड़ा आगे तक सात को लिखेंगे। तो सात का सात, सात दूना चौदह, सात तिरी इक्कीस, सात चौका अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छः बयालीस, सात सत्ते उनचास तक, उनचास तक लिख लिया। और इसमें हमको देखना कौन ऐसा अंक संख्या है जो दोनों में है, तो दोनों में कोई नहीं है, कोई है एक पैंतीस है, पैंतीस है इसमें भी है, पैंतीस इसमें भी है, तो ये हो गया सार्वगुणज हो गया। पैंतीस यहाँ भी है, पैंतीस यहाँ है, तो सात तथा सात तथा पाँच तथा सात का सार्वगुणज हो गया पैंतीस, यहाँ तक पैंतीस हो गया, पचास तक में पैंतीस हो गया। इसी को हम सार्वगुणज कहते हैं। जैसे हमको निकालना रहेगा चार तथा छः का सार्वगुणज निकाले, चार तथा छः का सार्वगुणज निकाले, सार्वगुणज चार तथा छः का सार्वगुणज निकाले, तो चार लिख देंगे। चार का हम चार, चार दूना आठ, चार तीन बारह, चार चौका सोलह, चार पंचे बीस, चार छः चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अठे बत्तीस, चार अठे बत्तीस, चार नौ छत्तीस, चार दस चालीस, दस दो तक लिख लिए। इसका छः को हम चालीस के आसपास तक पहुंचाएंगे। छः का छः, छः दूनी बारह, छः तिरी अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, छः एक छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, यहाँ तक पहुँच गया। इतना में सार्वगुणज कौन सा है, तो हम देखेंगे यहाँ बारह इसमें भी है, बारह इसमें है, तो ये हो गया एक। फिर क्या देखेंगे, चौबीस इसमें भी है, चौबीस इसमें भी है, तो एक ये हो गया। फिर छत्तीस इसमें भी है, छत्तीस इसमें भी है, छत्तीस दोनों में है। यहाँ तक चालीस बयालीस तक सार्वगुणज हो गया। सार्वगुणज कितना हो गया? सार्वगुणज कौन कितना हो गया? तो चौबीस हो गया, पहले बारह है, बारह हो गया, चौबीस हो गया और छत्तीस हो गया, इसका सार्वगुणज ही निकल गया। फिर देखेंगे छः आठ तथा दस का सार्वगुणज निकालें। छः आठ तथा दस का सार्वगुणज निकालें, सार्वगुणज निकालें। तो छः को लिख लेंगे, लगभग साठ तक जाएंगे, दस तक। छः का छः, छः दूनी बारह, छः तिरी अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंच तीस, छः एक छत्तीस, छः सत बयालीस, छः अठ अड़तालीस, छः नौ चौवन, छः दस साठ। आठ को भी साठ चाहे साठ साठ के आसपास में पहुंचाएंगे। आठ का आठ, आठ नौ सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौका बत्तीस, आठ पंचे चालीस, आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन, आठ आठ चौंसठ तक साठ के आसपास में ले गए हैं। दस का भी साठ के आसपास में ले जाएंगे, तो दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ तक ले गए हैं। तो इसमें हमको सार्वगुणज निकालने के लिए देखेंगे तीनों में कौन सा है। तो तीनों में हमको देखने के लिए देखेंगे कि यहाँ चौबीस इसमें आ, चेक करेंगे इसको, तो छः इसमें है लेकिन इस में नहीं है तो ये नहीं होगा। बारह इसमें है लेकिन इस में नहीं तो ये भी नहीं होगा। आठ इसमें नहीं है, सोलह इसमें नहीं है। इसके बाद देखेंगे तीस, तीस कोनों में नहीं है, तो साठ इसमें भी है लेकिन इस, इस इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, तो साठ नहीं होगा। अड़तालीस इसमें है, इसमें है लेकिन इसमें नहीं है तो ये भी नहीं होगा। छत्तीस, छत्तीस नहीं है, तो इसमें कोई भी नहीं मिल रहा है, तो इसका सार्वगुणज, सार्वगुणज, सार्वगुणज इसका कोई नहीं निकलेगा, इसमें कोई सार्व नहीं है। देख लेंगे इसमें दस, बीस, तीस, चालीस, पचास में से यहाँ चालीस इसमें इसमें है तो लेकिन उसमें नहीं है तो ये भी नहीं हो गया। तीस इसमें है और इसमें है लेकिन तीस इसमें नहीं तो इसमें नहीं होगा। तो इसी तरह से हम सार्वगुणज निकालते हैं। बारह, सोलह तथा अठारह का सार्वगुणज निकालें। बारह, सोलह तथा अठारह का सार्वगुणज कैसे निकलेगा? बारह, सोलह तथा अठारह का सार्वगुणज निकालें, सार्वगुणज निकालें।
तो सार्वगुणज बारह को हम बढ़ाएंगे एक सौ बीस तक ले, बारह के बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तेईस छत्तीस, बारह चौका अड़तालीस, बारह पंचे साठ, बारह छः बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह नौ एक सौ आठ, बारह दही एक सौ बीस। सोलह के सोलह एक सौ बीस के आसपास में ले जाएंगे। सोलह के सोलह, सोलह दूना बत्तीस, सोलह अड़तालीस, सोलह चौका चौंसठ, सोलह पंचे अस्सी, सोलह छः छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस तक एक सौ बीस से थोड़ा आगे कर दिए हैं। अट्ठारह के अठारह भी एक सौ बीस के आसपास में ले जाएंगे। अठारह के अठारह, अठारह दूना छत्तीस, अठारह तीस चौवन, अठारह चौक बहत्तर, अठारह पंचे नब्बे, अठारह छः अठहत्तर से एक सौ आठ, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस।
हेलो कहलियै कि फोन कर दीदिया।
और इसमें देखेंगे कौन जो है जो तीनों में है, तो इसमें भी तीनों में कोई नहीं है, इसलिए इसका सार्वगुणज कुछ नहीं निकलेगा, सार्वगुणज कुछ नहीं निकलेगा।
हेलो
तो इसी तरह से सार्वगुणज निकाला जाता है। हम देखेंगे, आ, हम देखेंगे दस तथा
हेलो हेलो
दस तथा पंद्रह का सार्वगुणज निकाले।
हेलो
दस तथा पंद्रह का सार्वगुणज निकाले तो दस लिखेंगे।
सुन दीदिया फोन कर रहलो वीडियो कॉल कर कहले एकरा बहुत जरूरी कोई काम आ गेलै पढ़े ना जेतै पढ़े।
दस को दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ। फिर पंद्रह को सौ तक पहुंचाएंगे। पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह तीस, पंद्रह ते पैंतालीस, पंद्रह चौका साठ, पंद्रह पचास पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। इसमें देखेंगे दोनों में कौन है, तो सार्वगुणज बराबर सार्व गुणज सार्वगुणज बराबर क्या हो जाएगा, तो सार्व साठ इसमें भी है और साठ इसमें भी है, तो एक तो साठ निकल गया, और तीस इसमें भी है, तीस इसमें है,
ओकर सबमिट कर देलहो? सबमिट कर देलहो तू? वीडियो कैंसिल कर ले।
तीस साठ। इसके बाद कौन हो जाएगा, नब्बे यहाँ भी है, नब्बे यहाँ भी है, तो नब्बे हो गया। यही तो इतना तरह में सार्वगुणज हो गया, तीस साठ और नब्बे सार्वगुणज हो गया। इसी तरह से सार्वगुणज को निकाला जाता है। फिर सब देख लेते हैं। हम पहला देखें गुणन खंड, दूसरा में अभाज्य गुणनखंड, गुणन खंड, तीसरा में सार्वगुणनखंड, सार्वगुणन खंड, चौथा में गुणज, पांचवा में सार्वगुणज। सब का था। गुणनखंड के मतलब कौन कौन से कट रहा है सो लिखना है। अभाज्य गुणनखंड के मतलब है मतलब भाग करके इसको गुना में लिख देना है, भाग करके इसको गुना में लिख देना है। सार्व गुणनखंड मतलब दो गो या तीन गो लेकर के और कौन कौन से कट रहा है उसको लिख लिख देना है और तब देखना है कौन जो दोनों में है, तीनों में है, सब में कौन विद्यमान है, जो संख्या जो अंक सब में विद्यमान रहेगा वो सार्वगुणनखंड। गुणज मतलब उसका पहाड़ा, जय बार कहेगा पाँच बार कहेगा तो पाँच बार पहाड़ लिख देंगे, दस बार कहेगा तो दस बार पहाड़ लिख देंगे। सार्वगुणज मतलब फिर पहाड़ा लिख दे करके उसमें चुन लेंगे कि दोनों में कौन है, उसको सार्वगुणज कहते हैं, उसको सार्वगुणज कहते हैं। गुणनखंड जैसे चौबीस है, चौबीस का गुणनखंड तो चौबीस कौन कौन से कट रहा है, तो एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा, आठ से कटेगा, बारह से कटेगा और चौबीस से कटेगा। अभाज्य गुणनखंड निकालने चौबीस का अभाज्य गुणनखंड कैसे है, तो चौबीस में हम पहले भाग करेंगे, दो से भाग करेंगे तो बारह हो जाएगा, दो से करेंगे छः हो जाएगा, दो से कटेंगे करेंगे तो तीन हो जाएगा। तो इसको क्या लिखेंगे, दो गुने दो गुने दो और गुने तीन, ये हो गया अभाज्य गुणनखंड। सार गुणनखंड दो लेना है और इस तरह से लिख लेना है, दो को जैसे चौबीस रहेगा और बीस रहेगा, तो चौबीस यहाँ यहाँ से कट गया। अब बीस को फिर देखेंगे कौन कौन से कट रहा है, अब देखेंगे दोनों में कौन है, वो हो गया सार गुण सार गुणनखंड हो गया। गुणज जैसे पाँच का गुणज लिख, लिख प्रथम दस, प्रथम सात, पाँच का गुणज लिखना रहेगा, पाँच का प्रथम सात गुणज लिखना रहेगा तो सात बार लिखेंगे तो पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस पैंतीस, गुणज सही लिखा जाएगा। जय बार कहेगा उतना बार उसका पहाड़ लिख देना है। सार गुणज दो को लेना है, दो या तीन लेना है और सबको निकाल इस, इस तरह से सबको निकाल देना है और देखना है कौन दोनों में कौन है, तीनों में तीन गो रहेगा तो तीनों में जो सेम रहेगा उसको ले लेंगे, जो दो गो रहे तो दोनों में जो है उसको ले लेंगे, वही हो गया सार गुणज हो गया। और गुणनखंड को गुणन खंड को गुणनखंड को हम लोग अपवर्तक भी कहते हैं, अपवर्तक भी कहते हैं। गुणनखंड को अपवर्तक भी कह सकते हैं और गुण गुणज गुणज को अपवर्त्य अपवर्त्य भी कह सकते हैं। जिस तरह से गुणनखंड निकाला जाता है उसी तरह से अपवर्तक निकाला जाता है, और जिस तरह से गुणज निकाला जाता है उसी तरह से अपवर्त्य निकाला जाता है। जैसे जैसे आ, पाँच बीस का अपवर्तक लिखे, बीस का अपवर्तक लिखे या बीस का गुणनखंड लिखे, दोनों एक ही तरह से बनेगा। अपवर्तक या गुणनखंड दोनों एक ही तरह से बनेगा। क्या करेंगे, बीस लिख देंगे और बीस कौन कौन से कट रहा है, तो एक से कट जाएगा, दो से कट जाएगा, चार से कटेगा, पाँच से कटेगा, दस से कटेगा, बीस से कटेगा। इसको हम या तो बीस को गुणनखंड कह सकते हैं या बीस का अपवर्तक कह सकते हैं। इसी तरह से लिख लेगा। रहेगा चौबीस का अपवर्तक लिखे या चौबीस का गुणन खंड लिखे, दोनों एक ही तरह से बनेगा। चौबीस लिख देंगे, चौबीस कौन कौन से कटेगा, तो एक से कटेगा, दो से, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा, आठ से कटेगा, बारह से कटेगा और चौबीस से कटेगा। तो अपवर्तक और गुणनखंड दोनों एक ही चीज़ हुआ। जिस तरह से अपवर्तक निकलता है उसी तरह से गुणनखंड निकलता है। अब अपवर्त्य या गुणज, अपवर्त्य जैसे रहेगा पाँच का पाँच का प्रथम छः गुणज लिखे, प्रथम छः गुणज लिखे, या पाँच का प्रथम छः अपवर्त्य लिखे, दोनों एक ही चीज़ है। अपवर्त्य गुणज एक है, अपवर्तक गुणनखंड एक है। तो क्या लिखेंगे, पाँच का पहाड़ा छः पर लिखेंगे, पाँच का पाँच, पाँच दूना दस, पाँच तिन पंद्रह, पाँच चौका बीस, पचास पच्चीस, पाँच छः तीस, यही हो गया। गुणज कहे तब या अपवर्त्य कहे तब, दोनों एक ही है, या उधर गुणनखंड कहे तब चाहे अपवर्तक कहे तब, दोनों एक ही है। फिर लिखेंगे रहेगा आठ का प्रथम पाँच गुणज लिखे या आठ का प्रथम पाँच अपवर्त्य लिखे, दोनों एक ही तरह से बनेगा। आठ का पहाड़ा पाँच बार लिख देंगे, आठ का आठ का आठ, आठ नौ सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौका बत्तीस, आठ पंचे चालीस। बस यही अपवर्त्य या गुणज एक ही तरह से बनेगा। और उधर हम देखे हैं अपवर्तक और गुणनखंड दोनों एक ही तरह से बनेगा। तो ये हो गया क्लास सिक्स का कुछ, क्लास सिक्स के मैथ का कुछ तथ्य। फिर फिर अगला लेकर आएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।